बच्चों, आज हम लोग भूगोल का पाठ आठ ऋतु निर्मिति भाग दो ये पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों, इसके पहले भी हमने ऋतु निर्मिति विभाग एक ये लेसन पढ़ा था और इसमें हमने बहुत सारे प्रयोग किए थे कि किस प्रकार से हमने 19 जून से लेकर 28 जून तक सूर्योदय, सूर्यास्त जो है उसका दिनमान, रात्रिमान जो है उसकी जानकारी ली थी। फिर हमने छाया का प्रयोग किया था, इस प्रकार लाठी को रख के छाया का स्थान जो है वो चिन्हांकित करके हमने देखा था कि दिन भर में छाया किस प्रकार से बदली होती जाती है। उसी प्रकार हमने एक सफ़ेद कागज़ चिपका के टॉर्च वाला प्रयोग भी किया था, आपको याद होगा। तो बच्चों, आज ये जो पाठ ऋतु निर्मिति भाग दो है वो उसी पाठ पर निर्भर है। इसमें कौन सी नई चीज़ें हैं जो हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले बच्चों, इसमें आपको पाठ जो हमने भाग एक में पढ़ा ऋतु निर्मिति, उसके कुछ प्रश्नों के उत्तर हैं जिनके साथ हम इस पाठ की शुरुआत करेंगे। तो बच्चों, आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर ज़रा सोचो और बताओ, और आपकी किताब में भी पेज नंबर छियालीस पर बताओ तो ये सेक्शन है जिसमें आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं और उस उत्तरों के आधार पर आपका जो है वो पूर्वाभ्यास भी हो जाएगा, पुनरावर्तन भी हो जाएगा। सो बच्चों, पहला प्रश्न है कि क्या सूर्योदय हमेशा एक ही समय पे होता है? आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो उत्तर, या तो फिर आप उत्तर दे सकते हो मुझे। सूर्योदय हमेशा एक ही समय पर होता है क्या बच्चों? नहीं। क्या सूर्यास्त हमेशा एक ही समय पर होता है? बिल्कुल नहीं। अब देखो, ठंडियों का समय चल रहा है, बहुत जल्दी अंधेरा हो जाता है और सुबह के समय छः बजे तक भी अंधेरा रहता है, जबकि वहीं गर्मियों के टाइम सुबह छः बजे ही उजाला निकल जाता है। तो ये अंतर आपको सहज दिखाई पड़ रहा होगा। क्या सूर्योदय हमेशा एक ही स्थान पर होता हुआ दिखाई देता है बच्चों? आपने ऋतु निर्मिति भाग एक में भी देखा था, सूर्योदय का निरीक्षण किया था कि किस प्रकार सूर्योदय होता है, और आपने उसमें ये निरीक्षण किया था बच्चों कि सूरज कभी उत्तर की तरफ तो कभी दक्षिण की तरफ सरकता हुआ सा उदित होता है और वो हमेशा एक ही स्थान पर सूर्योदय नहीं होता है। क्या सूर्यास्त हमेशा एक ही स्थान पर होता है? ये भी आपने किया था उस पार्ट में कि सूर्यास्त भी एक ही स्थान पर नहीं होता है। क्या दिन और रात हमेशा बराबर होते हैं, यानी बारह घंटे के दिन और बारह घंटे की रातें होती हैं बच्चों? तो नहीं। हम लोग जो है वो टाइम के हिसाब से, समय के हिसाब से देखें तो हम अपनी गतिविधियाँ दिन रात के हिसाब से करते हैं, लेकिन दिन और रात का जो ये अंधेरा और उजाला वाला पक्ष है, यानी जल्दी अंधेरा हो जाना ठंडियों के टाइम और गर्मियों के टाइम पर देर तक अंधेरा होना, शाम होना, सो हमेशा दिन और रात समान नहीं होते हैं। फिर देखो बच्चों, पाठ छठ, प्रश्न छठवां है कि क्या हमेशा दिन बड़ा होता है, और सातवां है कि क्या हमेशा रात बड़ी होती है? तो ऐसा भी नहीं है बच्चों।
गर्मियों के टाइम पे दिन बड़े होते हैं और ठंडियों के टाइम पे रातें बड़ी होती हैं। क्या हमेशा गर्मी पड़ती है? बिल्कुल नहीं। अभी देखो सर्दी का मौसम है, फिर बारिश का मौसम आएगा, फिर गर्मी का मौसम आएगा। क्या हमेशा ठंड पड़ती है? इसका उत्तर भी है नहीं। और दसवां प्रश्न है कि क्या हमेशा बरसात होती रहती है? सो बच्चों, इसका उत्तर भी है कि नहीं। अलग अलग ऋतुएँ होती हैं और अलग अलग ऋतुओं के हिसाब से मौसम जो है वो बदली होता रहता है। तो बच्चों, ये सारे प्रश्नों के उत्तर के साथ ही हम इस पाठ का शुरुआत करेंगे। और पाठ शुरू करने से पहले जो बेसिक चीज़ें हैं जो आपने उस पाठ में पढ़ी थी, जैसे पृथ्वी का परिभ्रमण, पृथ्वी का परिक्रमण, पृथ्वी का अक्ष, पृथ्वी की परिक्रमण कक्षा, इसका भी हम थोड़ा सा पुनरावर्तन करेंगे।
है और उसके आठ ग्रह दिखाई दे रहे हैं।
बच्चों, ये है हमारा सौर मंडल। और देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमें देखना है कि पृथ्वी की गतियाँ, हमने उस पार्ट में भी देखा था पृथ्वी की कितनी गतियाँ होती हैं, तो पृथ्वी की दो गतियाँ होती हैं। आप जानते हो हमारे सौरमंडल में सूर्य सहित बहुत सारे ग्रह हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। सूर्य अकेला कैसा है? तारा है। और हमारी पृथ्वी भी क्या करती है? सूर्य की परिक्रमा करती है। हमारी पृथ्वी जो है बच्चों, वो अपनी भी परिक्रमा करती है और अपनी परिक्रमा करते करते ही वो सूर्य की परिक्रमा भी करती है। सो हमारी जो पृथ्वी है उसकी गतियाँ हम देखेंगे। तो पृथ्वी की कौन कौन सी गतियाँ हैं आपको याद होगा? पृथ्वी की दो गतियाँ होती हैं, एक उसकी दैनिक गति यानी उसका परिभ्रमण और दूसरी होती है उसकी वार्षिक गति अर्थात परिक्रमण। तो बच्चों आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इन दो शब्दों में आपको अंतर याद रखना है। परिभ्रमण यानी पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, खुद की परिक्रमा करती है, जिसे 24 घंटे लगते हैं उसे कहते हैं परिभ्रमण, जिसके कारण दिन और रात होते हैं। और जब पृथ्वी सूरज की परिक्रमा करती है गोल गोल तो उसे हम कहते हैं परिक्रमण। इसे हम और अच्छी तरह समझेंगे बच्चों। सो दैनिक गति या परिभ्रमण देखते हैं हम लोग। देखो जैसे कि आपको इस वीडियो में भी दिखाई पड़ेगा, मैं आपको समझाती हूँ पृथ्वी का परिभ्रमण क्या होता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर अपनी ही चारों ओर घूमती रहती है, इस क्रिया को हम पृथ्वी का परिभ्रमण कहते हैं। जैसे आप टॉप लट्टू खेलते हो ना, वो लट्टू देखो एक ही धुरी पर गोल गोल घूमता रहता है, अगर उसको नीचे छोड़ दोगे तो वो कहलाता है परिभ्रमण। तो ऐसी हमारी पृथ्वी भी अपने चारों ओर गोल गोल घूमती है, जिसे पृथ्वी का अक्ष अथवा धुरी कहते हैं और इसे हम पृथ्वी का परिभ्रमण कहते हैं। ठीक है, सो परिभ्रमण परिक्रमण, इन दोनों संज्ञाओं में बहुत अंतर है। परिभ्रमण का अर्थ है पृथ्वी का स्वयं के चारों ओर गोल गोल घूमना। और बच्चों ये देखो आपको चित्र दिखाई पड़ रहा है, आपने अपनी स्कूल में भी ग्लोब देखा होगा, तो वो ग्लोब में देखो आपको दिखाई पड़ता है कि किस प्रकार से पृथ्वी को अगर हम ग्लोब में घुमा दें तो वो गोल गोल जो है वो घूमती रहती है। तो उसका अपने चारों ओर ही गोल गोल घूमना उसका परिभ्रमण कहलाता है। और बच्चों, इस परिभ्रमण के कारण क्या होता है? सबसे बड़ी चीज़ जो आप दिन और रात की बात करते हो तो ये दिन और रात जो है वो पृथ्वी के परिभ्रमण का ही परिणाम है। पृथ्वी का जो हिस्सा सूरज के सामने आता है वहाँ पे दिन होता है, जो हिस्सा पीछे जाता है वहाँ पे हम कहते हैं कि रात हो गई है। तो इस प्रकार से दिन और रात का होना पृथ्वी के परिभ्रमण का ही प्रभाव होता है। ये देखो बच्चों, ग्लोब, आप ग्लोब को आसानी से घुमाकर प्रयोग कर सकते हो। ये देखो, ये सूर्य है, ये सूर्य के चारों ओर हमारी पृथ्वी गोल गोल घूमती है। साथ में देखो वो अपने भी गोल गोल घूम रही है और अपने गोल गोल घूमते घूमते ही वो सूरज की परिक्रमा करती है। तो इस प्रकार उसकी दो गतियां हो गई, एक उसकी खुद के गोल गोल घूमने की गति जिसे हम कहते हैं दैनिक गति, क्योंकि इस गति को 24 घंटे यानी पूरा एक दिन लगता है और इस गति में वो खुद के गोल गोल घूमती है। और जब वो सूरज के गोल गोल घूमती है उसे हम कहते हैं परिभ्रमण। तो अब हम देखेंगे परिभ्रमण का क्या परिणाम होता है बच्चों। पहले हम समझेंगे परिभ्रमण। आपको समझ में आया होगा कि हमारी पृथ्वी जो है <coughs> वो गोल गोल घूमती है अपने अक्ष पर और इसी के कारण क्या होता है, दिन और रात होते हैं। तो आप सभी को परिभ्रमण समझ में आ गया होगा। और बच्चों अब हम देखेंगे पृथ्वी का परिक्रमण। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमते हुए सूरज के चारों ओर भी घूमती है। आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई पड़ रहा होगा, आप पढ़ लो वो सारे पॉइंट्स। और सूर्य की परिक्रमा करती है जिसे हम उसका परिक्रमण कहते हैं। और इस परिक्रमण में उसे 300 कितने दिन लगते हैं, पूरा एक वर्ष। ठीक है, एक बार दोबारा पढ़ लो आप, मैं दिखाती हूँ आपको। सो पृथ्वी को सूरज की एक परिक्रमा पूरी करने में एक वर्ष अर्थात तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे लगते हैं। और जिस मार्ग से वो सूरज की परिक्रमा करती है उसे परिक्रमण मार्ग कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी का परिक्रमण मार्ग कैसा है, लंब वृत्ताकार, ये भी हमने अपसूर्य उपसूर्य स्थिति वाले में पढ़ा था। अब आपको मैं एक चित्र दिखाने जा रही हूँ, आपको ध्यान से वो चित्र का निरीक्षण करना है बच्चों। ठीक है, और उसके बाद में कुछ प्रश्न हैं उसके उत्तर देने हैं। अगर आप ध्यान से चित्र देखोगे तो आपको सारे प्रश्नों के उत्तर आसानी से आ जाएंगे। ये चित्र आपकी पेज नंबर सैंतालीस पर भी दिया हुआ है। आकृति क्रमांक आठ दशमलव एक। वो शुरू करने से पहले ये देखो बच्चों, इस चित्र में आप क्या देख रहे हो? ये खेल है, याद आ रहा है आपको ये कौन सा खेल है?
आप खेलते हो ना ये खेल? इस खेल में देखो तीन व्यक्ति हैं, बराबर? तो आप मान लो इनको अपना सौरमंडल, सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, एक बाहर से गोल गोल घूमता है। और देखो उस सूर्य पे जो सफ़ेद रंग का कपड़ा पहने लड़का खड़ा है, वो चंद्रमा की भूमिका निभा निभा रहा है। वो पृथ्वी के गोल गोल घूमता है और पृथ्वी सूरज के गोल गोल घूमती है, ठीक है? अब बच्चों ये देखो, सूर्य का भासमान भ्रमण, ये भी हमने देखा था। सूर्य के उदय होने का स्थान प्रतिदिन बदलता रहता है, अर्थात एक दिशा में हमें सूरज सरकता हुआ दिखता है। कभी हमें ऐसा लगता है कि सूरज उत्तर की ओर सरक रहा है तो कभी हमें लगता है कि सूरज दक्षिण की ओर सरक रहा है। तो ये हमें लगता है बच्चों, एक्चुअली ऐसा होता नहीं है, हमें ऐसा भास होता है। भास यानी आभास, यानी हमें ऐसा लगता है, भास होता है, और इसी को सूर्य का भासमान भ्रमण कहते हैं। ये हमने ऋतु निर्मित भाग एक में भी प्रयोग किया था। वास्तव में सूर्य अपने स्थान से कहीं नहीं जाता। 21 जून से लेकर 22 दिसंबर की कालावधि में सूर्य के उदित होने का स्थान दक्षिण की ओर अधिकाधिक खिसकता है बच्चों, और इसे कहते हैं दक्षिणायन। जबकि 22 दिसंबर के बाद से 21 जून की कालावधि में होता है उत्तरायण। इस समय सूरज उत्तर की ओर सरकने लगता है। इस कालावधि में सूर्य अधिकाधिक उत्तर की ओर खिसकता है। सूर्य के स्थान परिवर्तन का कारण पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना है और पृथ्वी का झुका हुआ अक्ष है। प्रत्यक्ष में सूर्य नहीं घूमता है, कौन घूमता है? पृथ्वी। लेकिन हमें देखते हुए लगता है कि सूरज ही यहाँ से वहाँ खिसक रहा है। इसे ही सूर्य के इसी भ्रमण को हम कहते हैं सूर्य का भासमान भ्रमण। पृथ्वी के ऊपर निर्मित होने वाली सभी जो ऋतुएं होती हैं वो इसी भासमान भ्रमण के कारण होती हैं। अब देखो बच्चों, सूर्य के स्थान परिवर्तन का कारण क्या है? सूर्य का जो हमें भासमान भ्रमण लगता है, ये देखो आप पढ़ो यहाँ पे समझ में आएगा आपको कि सूर्य का स्थान परिवर्तन का कारण पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना है और पृथ्वी का झुका हुआ अक्ष है। वास्तव में सूर्य नहीं घूमता है, वो तो अपनी जगह स्थिर है, परंतु पृथ्वी के ऊपर से देखते समय वो हमें घूमता हुआ दिखाई देता है और आभास होता है। इसे ही सूर्य का भासमान भ्रमण कहते हैं बच्चों, ठीक है। सूर्य के उदित होने से लेके उसके अस्त होने तक, यानी पूर्व से पश्चिम की अर्थात दैनिक भासमान भ्रमण का ही विचार हम करते हैं। आप रोज देखते हो सुबह सूर्योदय होती है, फिर सूर्य सरकता हुआ पश्चिम में चला जाता है। एक्चुअली सूर्य नहीं सरकता है, बल्कि हमारी पृथ्वी गोल गोल घूम रही है। तो हम तो डेली दिन जो दैनिक भासमान है वो देखते हैं, लेकिन ये जो है, ये जो अभी मैंने आपको बताया वो दक्षिणायन उत्तरायण छः महीने उत्तर की तरफ सरकता हुआ और छः महीने सूरज दक्षिण की ओर सरकता हुआ दिखता है, जिसे हम उत्तरायण या दक्षिणायन कहते हैं। तो इजीली आप दिन भर का जो है दैनिक भासमान उसको देख के समझ सकते हो। सुबह सूरज पूरब में उगता है, फिर दोपहर में सर के ऊपर हमारे आ जाता है और शाम को पश्चिम में अस्त होता है। उत्तरायण की अवधि क्या होती है बच्चों? मैंने अभी आपको बताया। अभी देखो 22 दिसंबर से 21 जून की कालावधि में सूर्य का उत्तरायण होता है। अभी आज कौन सी डेट है? अभी देखो दिसंबर महीना खत्म हो गया ना बच्चों, तो अब हमारा क्या क्या चल रहा है? हम उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं, पता है ना आपको? तो हमारे यहाँ उत्तरायण शुरू हो गया, यानी गर्मियाँ शुरू होने हो रही हैं, यानी पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव सूरज की तरफ सरकने लगा है, झुकने लगा है। और यही कारण है कि 21 जून आते आते गर्मी जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। तो 22 दिसंबर से 21 जून की कालावधि में उत्तरायण होता है, जिसमें सूरज का सूरज की तरफ पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव जो है वो झुका हुआ रहता है। और उत्तरी ध्रुव में क्या होगा? गर्मी का मौसम होता है। और बिल्कुल उसका उल्टा दक्षिणी ध्रुव में क्या होता है बच्चों? ठंडी का मौसम होता है। तो अभी हमारे यहाँ कौन सा मौसम चल रहा है? अभी तो ठंडियाँ शुरू हुई हैं, लेकिन 22 दिसंबर से उत्तरायण शुरू होते ही गर्मियों की शुरुआत हो चुकी है। अब दक्षिणायन में क्या होता है बच्चों? सो दक्षिणायन में क्या होता है? सूरज का जो सूरज है वो हमें दक्षिण की ओर सरकता हुआ दिखता है, यानी पृथ्वी का दक्षिणी गोलार्ध जो है वो क्या होता है? सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है। यानी 21 जून से 22 दिसंबर तक की कालावधि में ये दक्षिणायन होता है और इस समय वहाँ पर गर्मी पड़ती है। जो दक्षिणी गोलार्ध में रहते होंगे वहाँ पर उन्हें 21 जून से 22 दिसंबर के बीच में गर्मी का मौसम देखने को मिलता है। ठीक है, तो आपको ये उत्तरायण और, और दक्षिणायन ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, हमने पहले भी ये किया है। और आपको ये चीज़ हमेशा रखना है कि विज्ञान में भी हम भासमान भ्रमण का अध्ययन करते हैं। सूर्य के उदित होने से लेके उसके अस्त होने तक अर्थात दैनिक भासमान भ्रमण का हम विचार करते हैं और भूगोल में हम सूर्य के वार्षिक भासमान भ्रमण का विचार करते हैं। अब आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्राइंग पिक्चर दिखाने वाली हूँ मैं, चित्रवाचन करना है आपको उसको देखकर। ये देखो आपको ये चित्र दिखाई पड़ रहा है, मैं आपको इसको थोड़ा सा बड़े आकार में दिखाती हूँ। बच्चों आपको ये चित्र दिखाई पड़ रहा है, आपको ध्यान से देखो ये चित्र देखना है। ये चित्र आपकी किताब जो है उसके पेज नंबर सैंतालीस पर आकृति क्रमांक 8.1 ऋतु चक्र अयन दिन संपात दिन ऐसा लिखा हुआ है। तो ये आकृति बहुत ही ज़रूरी है, आपको ध्यान करना, इसका निरीक्षण करना, क्योंकि आपका पूरा लेसन जो है वो इस ड्राइंग के ऊपर बेस करता है। लेसन का जो सार है, अगर आप ये ड्राइंग समझ जाओगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो बच्चों यहाँ देखो बीच में आपको दिखाई पड़ रहा है सूर्य, और ये दिखाया है कि किस प्रकार हमारी पृथ्वी जो है वो सूरज के चारों तरफ जो है वो परिक्रमण करती है। और परिक्रमण करते हुए देखो ये जो ऑरेंज कलर के तीर बने हुए हैं बच्चों, ये क्या है, उसकी परिक्रमण कक्षा है, जो देखो लंब वृत्ताकार है। अब यहाँ देखो बच्चों, यहाँ से मैं आपको दो चीज़ें समझाती हूँ। एक, आप देखो यहाँ बीच में, यानी यहाँ देखो ये दूरी और यहाँ की दूरी, यानी अगर दिशा का हम बात करें तो ऊपर की तरफ यानी उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम। अगर आप देखो तो जो पृथ्वी गोल गोल घूम रही है लंब वृत्ताकार मार्ग से, तो कभी वो सूरज के ज़्यादा नज़दीक है, ये देखो ये नज़दीक है, और कभी वो सूरज से बहुत ही दूरी पर है। यहाँ देखो ये आपको दिखाई पड़ेगा, यहाँ पे दूरी पर है। तो पृथ्वी से, पृथ्वी की सूरज से जो दूरी है कभी कम रहती है बच्चों, कभी ज़्यादा रहती है। तो जब पृथ्वी की सूरज से दूरी कम से कम होती है, यानी देखो यहाँ जो दिख रहा है आपको, ये कम से कम दूरी है, इसे हम कहते हैं उपसूर्य। ठीक है बच्चों। और जब पृथ्वी की सूरज से दूरी सर्वाधिक होती है यानी अधिकतम होती है, तो उसे हम कहते हैं अपसूर्य। ठीक है, तो आपको ये समझना है अच्छे से। ये देखो जो आप चित्र देख रहे थे, यानी यहाँ देखो ये जो ग्रीन और ब्लू है ये हमारी पृथ्वी है और ये बीच में सूर्य है। तो पृथ्वी की परिक्रमण कक्षा कहती है कैसी है बच्चों, लंबा वृत्ताकार ओवल शेप की है। तो यहाँ देखो ये एक जो दिख रहा है एक नंबर, यहाँ पे सूरज से पृथ्वी की दूरी बहुत ज़्यादा है, जबकि यहाँ दो नंबर पे उसकी दूरी कैसी है, कम है। तो जब पृथ्वी की दूरी सूरज से बहुत ज़्यादा होती है उसे कहते हैं अपसूर्य स्थिति, और जब उसकी दूरी कम होती है बच्चों, न्यूनतम होती है, कम से कम होती है, उसे कहते हैं उपसूर्य। ठीक है, तो ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है। अब ये आकृति आपको देखनी है। देखो एक बार मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। ये जो है वो मराठी में लिखा हुआ है, बट मैं आपको हिंदी में बताती हूँ। जो हिवाड़िया, हिवाड़ा लिखा है मतलब वहाँ पे शीतकाल है, तो शीतकाल की ये अयन स्थिति है। यहाँ देखो दक्षिणी ध्रुव, अब यहाँ देखोगे आप तो दक्षिणी ध्रुव जो है यहाँ पर आपको दिनांक भी देखना है 22 दिसंबर। ओके, सो 22 दिसंबर जो है यहाँ पे आप देखो कि दक्षिणी ध्रुव जो है वो सूरज की तरफ है और उत्तरी ध्रुव सूरज से दूर है। फिर जब पृथ्वी गोल गोल घूमती घूमती यहाँ पर देखो 21 मार्च के आसपास आती है तो आपको दिखाई पड़ेगा कि बिल्कुल यहाँ पे देखो उत्तरी ध्रुव दूर है, दक्षिण ध्रुव पास में है। फिर गोल गोल घूमती हुई पृथ्वी जब 21 जून की स्थिति में आई यहाँ पर, तो यहाँ देखो बच्चों क्या है, 21 जून में आपको दिखाई पड़ेगा कि उत्तरी ध्रुव सूरज के नज़दीक हो गया है और ये देखो ये जो दक्षिणी ध्रुव है ये सूरज से दूर हो गया है। फिर बच्चों यहाँ देखो 23 सितंबर, 23 सितंबर को क्या दिखाई पड़ रहा है आपको कि पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव सूरज के पास में है और दक्षिणी ध्रुव सूरज से दूर है। तो इस प्रकार इसी क्रम में पृथ्वी सूरज के गोल गोल घूमती है। ठीक है, चूंकि वो अपने अक्ष पर झुकी हुई है इसलिए गोल गोल घूमते हुए कभी उत्तरी ध्रुव सूरज के नज़दीक आ जाता है तो कभी दक्षिणी ध्रुव बच्चों। तो जब उत्तरी ध्रुव सूरज के नज़दीक होता है तो वहाँ पे क्या होगा, उत्तरी ध्रुव में यानी उत्तरी गोलार्ध में उस समय गर्मी का मौसम होगा, और उसके बिल्कुल उल्टा यानी उत्तरी गोलार्ध में उस समय क्या होगा बच्चों, ठंडी का टाइम होगा। तो यहाँ देखो आपको एक चीज़ देखनी है, जैसे अभी की हम बात करते हैं बच्चों, आपको पहले याद रखना है हम उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं। उत्तरी गोलार्ध में 22 दिसंबर को कौन सा ऋतु होगी? कौन सी ऋतु होगी बच्चों? ये देखो 22 दिसंबर, यहाँ देखो 22 दिसंबर में आपको दिखाई पड़ रहा है उत्तरी ध्रुव ऊपर की तरफ है जो सूरज से काफ़ी दूर है। ये देखो ये वाला चित्र, यहाँ देखो 22 दिसंबर है, उत्तरी ध्रुव ऊपर है, दक्षिण ध्रुव नीचे है, लेकिन पृथ्वी का देखो इस तरह घूम रही है कि दक्षिणी ध्रुव सूरज के पास में दिख रहा है, लेकिन उत्तरी ध्रुव उससे दूर दिख रहा है। तो उत्तरी ध्रुव में कौन सी ऋतु होगी उस समय? यस, शीतकाल होगी। हम उत्तरी गोलार्ध में ही रहते हैं ना, तो इस देखो इस समय दिसंबर का महीना बीत बीता और आपने देखा कि उसमें खूब ठंडी लगी हमें। सो उत्तरी 22 दिसंबर को क्या होता है? उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल रहता है। अब देखो दूसरा प्रश्न है कि उत्तरी गोलार्ध में 21 जून को कौन सी ऋतु रहती है? तो हम देखते हैं 21 जून कहाँ है। ये देखो एक तो 21 मार्च है, ये रहा 21 जून। ठीक है, यहाँ देखो 21 जून के समय पृथ्वी का जो उत्तरी ध्रुव है वो सूरज की तरफ झुका हुआ दिखाई पड़ रहा है, जबकि दक्षिणी ध्रुव देखो ये यहाँ पर है, यानी दूर है। सो उत्तरी ध्रुव में क्या होगा? गर्मी का मौसम, और दक्षिणी ध्रुव में क्या होगा? ठंडी का मौसम। तो बच्चों यही आपका उत्तर है। फिर देखो तीसरा प्रश्न है कि उत्तरी गोलार्ध में जब शीतकाल होगा तो उसके विरुद्ध वाले गोलार्ध में उस समय कौन सी ऋतु होगी? तो अगर उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल है तो उसका उल्टा यानी दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी का मौसम होगा। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में परस्पर भिन्न ऋतुएं एक ही कालावधि में होने का क्या कारण होगा? तो इसका कारण क्या है बच्चों? उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में अलग-अलग भिन्न ऋतुएं एक ही कालावधि में होने का क्या कारण होगा? इसका उत्तर आपको देना है। चलो अभी सारे प्रश्नों के उत्तर मैं आपको देखकर बताती हूँ, लिखकर। तो बच्चों इसका उत्तर देखेंगे। हम लोग किस गोलार्ध में रहते हैं? उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध में 22 दिसंबर को किस ऋतु का अनुभव होगा? शीत ऋतु का। उत्तरी गोलार्ध में 21 जून को कौन सी ऋतु होगी? तो इसका उत्तर देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको पढ़ना है। उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल होगा तो उसके विरुद्ध वाले गोलार्ध में उस समय ग्रीष्म ऋतु होगी। उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध में परस्पर भिन्न ऋतुएं एक ही कालावधि में होने का क्या कारण है? तो बच्चों इसका उत्तर बहुत ही सरल है। आप जानते हो कि अलग-अलग गोलार्धों में अलग-अलग ऋतुएं क्यों होती हैं? पृथ्वी का झुका हुआ अक्ष, इसके कारण ये होता है। ठीक है बच्चों, आपकी किताब में एक बहुत इंटरेस्टिंग सेक्शन है, क्या तुम जानते हो? तो उसमें देखो बच्चों, आपको भी पढ़ना है कि सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण परिक्रमण मार्ग पर पृथ्वी की गति अपसूर्य स्थिति में कम हो जाती है और उपसूर्य स्थिति में बढ़ जाती है। इन दोनों स्थितियों में दूरी में अधिक अंतर होता नहीं है, अतः उसका पृथ्वी की जलवायु पर अधिक प्रभाव अनुभव नहीं होता। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि गुरुत्वाकर्षण बल के कारण क्या होता है, पृथ्वी की गति जो है जब वो सूरज से बहुत दूर होती है यानी अपसूर्य स्थिति में, तो क्या होता है उसकी स्थिति, वो उसकी गति कम हो जाती है बच्चों। गुरुत्वाकर्षण बल क्योंकि सूरज का दूर हो जाता है ना उससे, और उपसूर्य में उसकी गति बढ़ जाती है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब हम देखेंगे बच्चों कि पृथ्वी की संपात स्थिति क्या होती है। ठीक है, तो अब ध्यान से सुनेंगे संपात का मतलब क्या होता है। परिक्रमण कक्षा में पूरे वर्ष में दो दिन विषुवत रेखा पर, यानी पृथ्वी का जो मध्य स्थान जिसे हम विषुवत रेखा कहते हैं, पर सूरज की किरणें लंबवत पड़ती हैं, ये तो आप जानते ही हो। और ये स्थिति सामान्यतः 21 मार्च और 23 सितंबर को होती है, जिस समय विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। ध्यान से सुनना है बच्चों आपको, 21 मार्च और 23 सितंबर ऐसे दो दिन हैं जिस समय सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। इस स्थिति में पृथ्वी के उत्तर और दक्षिण ध्रुव सूरज से बिल्कुल समान दूरी पर होते हैं और इसे ही हम कहते हैं पृथ्वी की संपात स्थिति। ठीक है बच्चों, तो 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य किरणें एकदम सीधी पड़ती हैं विषुवत रेखा पर। उस समय उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध सूरज से बिल्कुल कैसा होता है, एकदम समान दूरी पर होता है और इसी को हम कहते हैं संपात स्थिति। तो पृथ्वी की संपात स्थिति 21 मार्च और 23 सितंबर को रहती है। प्रकाश वृत्त के कारण बनने वाले विषुवत रेखा अक्षांशों के प्रकाशित तथा अप्रकाशित भाग, जैसे कि आपको आकृति में दिखाई पड़ रहा है, आपकी आकृति आपकी किताब में भी है 8.3 47 पेज नंबर पे। सो इसके कारण क्या होता है, प्रकाश वृत्त के कारण बनने वाले विषुवत रेखा तथा अक्षांशों के प्रकाशित और अप्रकाशित भाग आपको इसमें दिखाए गए हैं। उत्तरी ध्रुव से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक प्रकाशित और अप्रकाशित भाग देखो बिल्कुल समान है। ठीक है, आपको ध्यान में आएगा कि यहाँ देखो बिल्कुल समान, यानी जो प्रकाशित हिस्सा मतलब दिन और अप्रकाशित हिस्सा मतलब रात। तो 21 मार्च और 23 सितंबर के समय आपको दिखाई पड़ेगा कि संपात स्थिति में क्या है? प्रकाशित और अप्रकाशित भाग बिल्कुल समान है दोनों गोलार्धों में। ऐसी स्थिति होगी उस दिन पृथ्वी के ऊपर दिन और रात बिल्कुल समान होते हैं बच्चों, और इसी को हम कहते हैं संपात स्थिति। तो विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें जब लंबवत पड़ती हैं तब संपात स्थिति होती है। ठीक है, सो विषुवत रेखा पर जब सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं बच्चों तब संपात स्थिति होती है और इसे विषुवत दिन भी कहते हैं। संपात दिन को हम और क्या कहते हैं? इसे हम विषुव दिन भी कहते हैं। प्रकाश वृत्त देशांतरी बृहद वृत्तों के साथ सटीक रूप से मिल जाता है। उत्तरी गोलार्ध में 21 मार्च से लेकर 21 जून की कालावधि में वसंत ऋतु होती है और 23 सितंबर से लेकर 22 दिसंबर के बीच शरद ऋतु होती है। उत्तरी गोलार्ध में 21 मार्च को हम कहते हैं कि यहाँ पे वसंत संपात है और 23 सितंबर को हम कहते हैं शरद संपात है। तो दक्षिणी गोलार्ध में इस अवधि में ये ऋतुएँ इसकी विपरीत होती हैं। ठीक है, एक बार आपको मैं जानकारी लिखकर बता रही हूँ, आपको ध्यान से पढ़ना है। वीडियो में देखो लिखा हुआ है, परिक्रमण कक्षा में संपूर्ण वर्ष में दो दिन होते हैं जिस दिन सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंब रूप में पड़ती हैं बच्चों, लंबवत पड़ती हैं। अभी मैंने आपको बताया वो दिन कौन कौन से हैं, 21 मार्च और 23 सितंबर। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, तब आपको अच्छे समझ में आएगा संपात दिन किसे कहते हैं। फिर देखो संपात दिन की अवधि में क्या होता है बच्चों, इस दिन प्रकाश वृत्त समान यानी समान रूप से प्रकाशित और अप्रकाशित भाग रहते हैं। ये देखो इस स्थिति में जब उत्तरी ध्रुव दक्षिण ध्रुव समान दूरी पर होते हैं, इस स्थिति को हम पृथ्वी की संपात स्थिति कहते हैं। इस स्थिति में उत्तरी ध्रुव से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक प्रकाशित और अप्रकाशित भाग बिल्कुल समान होते हैं और दिन और रात एक समान होते हैं। विषुव संपात दिन को हम विषुव दिन भी कहते हैं। ठीक है, और एक चीज़ बच्चों आपको ध्यान रखनी है कि अयन दिन और विषुव दिन के दिनांकों में एकाध दिन का अंतर आ सकता है। ये अंतर पृथ्वी की वार्षिक गति के आने वाले अंतर का कारण हो सकता है। अभी मैंने आपको वसंत संपात और शरद संपात भी बताया कि उत्तरी गोलार्ध में 21 मार्च को जो है वो वसंत संपात होता है और 23 सितंबर को क्या होता है, शरद संपात होता है। ठीक है, यानी यहाँ पर 21 मार्च से 21 जून तक वसंत ऋतु रहती है। ओके, और दक्षिणी गोलार्ध में उस समय क्या होता होगा, इस अवधि में वहाँ पर बिल्कुल इसकी विपरीत ऋतुएँ होती हैं।
अब देखो बच्चों, थोड़ा सोचो, स्वपरीक्षण करना है आपको। संपात दिन के दोनों ध्रुवों पर सूर्योदय और सूर्यास्त होते रहते हैं। 21 मार्च को सूर्य का उदय किस ध्रुव पर होगा, ये आपको सोचना है। संपात दिन यानी बिल्कुल इक्वल दिन, तो संपात दिन को दोनों ध्रुव पे सूर्योदय और सूर्यास्त होते रहते हैं। तो 21 मार्च को सूर्य का उदय किस ध्रुव पे होगा? अब यहाँ देखो, आपको थोड़ा सा स्वपरीक्षण दे रहे हैं, जिसमें आपको सत्य असत्य पहचानना है और असत्य कथनों को सुधार कर लिखना है। आपको लेसन समझ में आया होगा तो आप अच्छे से कर लोगे, ठीक है। चलो थोड़ा सा देते हैं। पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने को परिक्रमण कहते हैं, सही है बच्चों? जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है उसको परिक्रमण कहते हैं? नहीं, ये गलत है। जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है उसे हम क्या कहते हैं? परिभ्रमण कहते हैं। पृथ्वी की कक्षा लंबवृत्ताकार है, बिल्कुल सही। पृथ्वी की कक्षा लंबवृत्ताकार है। पृथ्वी का अक्ष तेईस पॉइंट थ्री जीरो झुका हुआ है। बताओ, पृथ्वी का अक्ष कितना झुका हुआ है? एकदम सही है। उसके बाद अपसूर्य स्थिति में पृथ्वी सूर्य से न्यूनतम दूरी पर होता है। न्यूनतम दूरी पर होता है बच्चों? नहीं, अपसूर्य में पृथ्वी से सूर्य की दूरी अधिकतम होती है, यानी बहुत ज़्यादा होती है। बच्चों, अब एक महत्वपूर्ण संकल्पना समझेंगे हम, जिसे कहते हैं अयन दिन।
21 मार्च और 23 सितंबर अर्थात इन।
तो देखो, अयन दिन किसे कहते हैं? जब पृथ्वी का कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर अधिकाधिक झुका होता है, तब उस ध्रुव के गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश अक्षांश पर सूर्य किरणें लंब रूप में पड़ती हैं, जैसा कि अभी आपने देखा था। और किसमें बच्चों? संपात स्थिति में। तो ऐसा ही अयन दिन के समय भी होता है। 21 मार्च और 23 सितंबर आपने देखा कि संपात दिन है। संपात दिन के बाद विषुवत रेखा से कर्क रेखा यानी उत्तरी गोलार्ध की तरफ और विषुवत रेखा से मकर रेखा यानी दक्षिणी गोलार्ध के बीच अक्षांशों पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ने की प्रक्रिया चलती रहती है। जैसे कि आपने देखा 21 मार्च और 23 सितंबर को होता है, वहाँ पर क्या होता है, सूर्य किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। और उसके बाद क्या होता है, जब ये संपात दिन हो जाते हैं तो विषुवत रेखा से कर्क रेखा, कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में है वहाँ पर, और सूर्य से लंबवत जो है दक्षिणी गोलार्ध यानी मकर रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ने की प्रक्रिया चलती रहती है। केवल 21 जून को कर्क रेखा और 22 दिसंबर को मकर रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं। तो बच्चों, ये 21 जून जिस दिन कर्क रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं और 22 दिसंबर जिस दिन मकर रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं उसे अयन दिन कहते हैं। यानी हम 21 जून और 22 दिसंबर को अयन दिन कहते हैं। वो हम चित्र के माध्यम से अभी समझेंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है संपात दिन। संपात दिन कौन सा बच्चों?
संपात दिन अभी आपने देखा, याद होगा आपको, हम 21 मार्च और 23 सितंबर, ठीक है। अब देखो आपकी किताब में यहाँ पर पृष्ठ क्रमांक 48 पर आपको दिखाती हूँ मैं। ये जो है आपको दिखाई पड़ेगा 21 जून की अवस्था है बच्चों। 21 जून के समय अगर आप ध्यान से पिक्चर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कर्क रेखा जो है, कर्क रेखा से उत्तरी ध्रुव तक यानी मकर रेखा से दक्षिणी ध्रुव तक सूर्य किरणें किसी भी अक्षांश पे कभी भी लंबवत नहीं पड़ती हैं। 21 जून को अगर आप देखोगे तो उत्तरी गोलार्ध पर यानी कर्क रेखा पर सूर्य किरणें एकदम लंबवत पड़ रही हैं, ठीक है। तो ये 21 जून जो है वहाँ पर अयन दिन होगा ये उत्तरी गोलार्ध का। और बच्चों 22 दिसंबर को यानी 21 जून से अथवा 22 दिसंबर को क्रमशः कर्क रेखा मकर रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं। इन दोनों दिनों को हम अयन दिन कहते हैं। उत्तरी गोलार्ध में 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है और रात सबसे छोटी होती है, ठीक है। और वहीं दक्षिणी गोलार्ध में 21 जून को सबसे छोटा दिन होता है और सबसे बड़ी रात होती है। आप अच्छी तरह जानते हो दोनों गोलार्धों में बिल्कुल विपरीत स्थितियां होती हैं बच्चों। जबकि 22 दिसंबर को क्या होता है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन और रात सबसे छोटी, और 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन और सबसे बड़ी रात, क्योंकि 21 जून को अयन दिन कर्क रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं उत्तरी गोलार्ध में, और 22 दिसंबर को मकर रेखा पर सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं तो दक्षिणी गोलार्ध में अयन दिन होता है, ठीक है। तो इसे ही कहते हैं बच्चों अयन दिन, 21 जून और 22 दिसंबर। ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। अब देखो कुछ और महत्वपूर्ण बातें। देखो ये आपकी जो चित्र है उसका दूसरा पार्ट है, यानी 22 दिसंबर की अवस्था मैं आपको दिखा रही हूँ। 22 दिसंबर को क्या होता है बच्चों, तो 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है, क्योंकि इस समय देखो मकर रेखा आपको दिखाई पड़ेगी, मकर रेखा पर सूर्य किरणें एकदम लंबवत पड़ रही हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होगा और रात सबसे छोटी होगी, और वहीं उसके उल्टा उत्तरी गोलार्ध में उस समय सबसे छोटा दिन होगा और सबसे छोटी रात होगी, ठीक है। तो दोनों ही बिल्कुल विपरीत स्थितियां हैं। आपकी किताब में पेज नंबर 48 पे ही है बच्चों। अब देखो आर्कटिक तथा अंटार्कटिक रेखा से ध्रुवों तक की स्थिति हम देखने वाले हैं। तो आर्कटिक रेखा से उत्तरी ध्रुव तक के भाग में 24 घंटे अथवा उससे अधिक समय तक सूर्य दिखाई देता है, ठीक है। आर्कटिक रेखा से अगर हम देखेंगे तो उत्तरी ध्रुव तक के भाग में 24 घंटे अथवा उससे अधिक समय तक सूर्य दिखाई देता है। उत्तरी ध्रुव के ऊपर तो 22 मार्च से 23 सितंबर तक अर्थात 6 महीने तक आकाश में लगातार सूर्य दिखाई देता है।
इसके विपरीत 23 सितंबर से 21 मार्च तक ऐसी ही स्थिति दक्षिणी गोलार्ध के अंटार्कटिक रेखा से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक रहती है। इस दिन विषुवत रेखा पर भी दिनमान रात्रिमान एक समान यानी 12-12 घंटे के हो जाते हैं। ठीक है, आपको समझना है ये अच्छे से बच्चों, थोड़ा सा कठिन है लेकिन अगर आप समझोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि उत्तरी ध्रुव के ऊपर 22 मार्च से 23 सितंबर तक 6 महीने तक लगातार आकाश में सूर्य दिखाई देता है। ठीक है, और आर्कटिक रेखा से उत्तरी ध्रुव तक के भाग में 24 घंटे अर्थात उससे अधिक समय तक सूर्य दिखाई देता है। तो इन दिन अंटार्कटिक रेखा से दक्षिणी ध्रुव तक के भाग में 24 घंटे अथवा उससे अधिक समय तक सूर्य दिखाई देता है। ये सारा मैं आपको अयन स्थिति बता रही हूँ, यानी इस समय विषुवत रेखा पर दिनमान समान होता है, रात्रिमान समान यानी 12-12 घंटे के होते हैं। दक्षिणी ध्रुव पर यह स्थिति 23 सितंबर से 21 मार्च तक अर्थात 6 महीने तक लगातार सूर्य दिखाई देता है। तो अयन स्थिति में ऐसा होता है बच्चों, लंबवत पड़ने वाली किरणों से दिनमान रात्रिमान में समानता आ जाती है और सूर्य जो है जहाँ पर पड़ता है लंबवत वहाँ पे दिनमान बढ़ जाता है और रात्रिमान छोटा हो जाता है। सूर्य की किरणें अयन स्थिति संपात स्थिति का विचार कर हमने इन ऋतुओं का निर्धारण किया है। जो हम लेसन पढ़ रहे हैं ना बच्चों, ऋतुएं, तो वो ऋतुएं जो लेसन है ऋतु निर्मिति, वो इसी पर डिपेंड करती है। उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, देखो आपको वीडियो में भी दिखाई पड़ रहा है किस प्रकार से अयन दिन की स्थिति में दोनों में अंतर आता है। तो सूर्य की किरणों से, अयन स्थिति से, संपात स्थिति से ऋतुओं का निर्धारण होता है। अब देखो बच्चों, ऋतुओं का निर्धारण ये एक बहुत ही अच्छी संकल्पना है, जिसमें महत्वपूर्ण जो बातें आपको ध्यान रखनी है कि सूर्य किरणें, अयन स्थिति, संपात स्थिति का विचार करके ऋतुओं का निर्माण होता है। विषुवत रेखीय प्रदेश में ऋतु परिवर्तन का बोध नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे जलवायु की स्थिति में पूरे वर्ष में बहुत अधिक अंतर दिखाई नहीं देता है। क्योंकि आप जानते हो विषुवत रेखा हम इसको बीच की रेखा मानते हैं, वहाँ पे मोस्ट ऑफ सूर्य किरणें कैसी पड़ती हैं, लंबवत पड़ती हैं। परंतु जो दोनों गोलार्धों में दूसरे स्थान पर विशिष्ट कालावधि में प्रतिवर्ष ग्रीष्मकाल और शीतकाल होते हैं। ठीक है, सो ये आपको याद रखना है कि विषुवत रेखा पर जलवायु में ज़्यादा परिवर्तन दिखाई नहीं देता है, क्योंकि वो क्या है, मध्य स्थिति है। अन्य स्थानों पर क्या होता है, अन्य स्थानों पर आपको ग्रीष्मकाल, शीतकाल, इस प्रकार के अलग अलग ऋतुएँ दिखाई पड़ेंगी। संपूर्ण वर्ष में क्रमशः ये एक के बाद एक आते हैं। अभी गर्मी आई, फिर ठंडी आएगा, फिर ठंडी के बाद फिर से बारिश आएगी, गर्मी आएगी। तो ये जो ऋतु चक्र है ये चलता रहता है और इसे ही हम कहते हैं ऋतु का चक्र, यानी एक के बाद एक ऋतुएँ जो हैं वो आती रहती हैं। और ऋतु चक्र बच्चों बिल्कुल निश्चित स्वरूप का है। अभी ठंडी का मौसम है, ठंडी के बाद क्या आएगा, गर्मी का मौसम आएगा, गर्मी के बाद फिर बारिश का मौसम आएगा। तो इसी का अर्थ है कि पृथ्वी पर सामान्यतः दो ऋतुएँ होती हैं, शीतकाल और ग्रीष्मकाल। ये महत्वपूर्ण है कि पृथ्वी पर सामान्यतः दो प्रमुख ऋतुएँ हैं जिसे हम ग्रीष्मकाल और शीतकाल कहते हैं। लेकिन फिर भी वसंत, शिशिर, ऐसी बहुत सारी ऋतुओं को लेकर हम इसको चार ऋतुएं विश्व में कुछ स्थानों पर चार ऋतुएं भी मानी जाती हैं। अब देखो बच्चों, और एक महत्वपूर्ण चीज़, विश्व की प्रमुख ऋतुएं कौन-कौन सी होती हैं? विश्व की प्रमुख ऋतुएं जब जैसा कि आपकी किताब में लिखा हुआ है कि विश्व में जो है वो चार ऋतुएं मानी जाती हैं। वो क्यों होती हैं चार ऋतुएं? तो वातावरण में आने वाला बदलाव, हवा में स्थित वाष्प तथा हवाएं और वर्षा का भी ऋतुओं पर प्रभाव पड़ता है। केवल अयन स्थिति, संपात स्थिति ही नहीं, बल्कि हवा की भाप, वर्षा, वातावरण का बदलाव, इस पर भी ऋतुओं का प्रभाव पड़ता है। कुछ अवधि तक लगातार होने वाली वर्षा शीतकाल और ग्रीष्मकाल को छोड़कर और भी कुछ ऋतुओं का समावेश करती है। अतः स्थानीय परिस्थिति के अनुसार अलग-अलग भागों में ग्रीष्मकाल और शीतकाल के अलावा भी और बच्चों बहुत सारी ऋतुएं मानी जाती हैं। जैसे हम भारत की बात ले लें तो भारत में विशिष्ट अवधि में वर्षा होती है। अतः ग्रीष्मकाल, शीतकाल, वर्षाकाल तथा मानसून की वापसी, इस प्रकार की चार ऋतुएं हम मानते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ पे किस प्रकार की चार ऋतुएं मानते हैं? ग्रीष्मकाल, शीतकाल, वर्षाकाल तथा वर्षाकाल के बाद मानसून की वापसी, इस प्रकार की चार ऋतुएं मानते हैं। यूरोप और उत्तरी अमेरिका में ग्रीष्मकाल होता है बच्चों, यानी समर सीजन, फिर शरद आता है यानी ऑटम, और फिर शीतकाल विंटर, और फिर वसंत यानी स्प्रिंग। ऐसी चार ऋतुएं जो हैं वो यूरोप तथा उत्तर अमेरिका में पाई जाती हैं। सबसे हम समर, ऑटम, विंटर और स्प्रिंग कहते हैं, और हिंदी में ग्रीष्मकाल, शरद ऋतु, शीतकाल और वसंत ऋतु के नाम से जानते हैं। तो बच्चों ये जो ऋतु चक्र है इसका सजीवों पर भी बहुत ही अलग-अलग परिणाम होता है। अगर पृथ्वी का अक्ष झुका हुआ न होता तो पृथ्वी पर क्या होता बच्चों? सर्वत्र वही स्थिति पूरे साल बनी रहती, पूरे साल गर्मी रहती, पूरे साल ठंडी रहती। यानी अगर ऋतुओं का निर्माण न होता तो हमेशा स्थिति एक जैसी बनी रहती। तात्पर्य, विभिन्न अक्षांशों पर एक ही प्रकार की जलवायु हमें वर्ष भर अनुभव पड़ती, परंतु पृथ्वी के झुके हुए अक्ष के कारण पृथ्वी के ऊपर ऋतुएं, विविधता, परिवर्तन जैसी बातें घटित होती हैं और हमें अलग-अलग मौसम का जो है वो आनंद लेने मिलता है। पृथ्वी के ऋतु परिवर्तन का परिणाम जीव सृष्टि पर भी पड़ता है बच्चों। जैसे दोनों गोलार्धों के छाछठ अंश 30 से 90 अंश के बीच के भाग में छः महीने की कालावधि में पड़ने वाली सूर्य किरण के फलस्वरूप जैव विविधता पाई जाती है। आप जानते हो ये दोनों गोलार्ध में छाछठ से नब्बे अंश वाला जो आ, डिग्री सेल्सियस है, वहाँ पर बहुत बर्फ़ पड़ती है। लेकिन वहाँ पर जब भी सूर्य किरणों की लंबवत स्थिति आती है, उसके फलस्वरूप जैव विविधता पाई जाती है। दक्षिण के अंटार्कटिक प्रदेश में पैकविन पक्षी, वालरस, सील जैसे विविध सजीव पाए जाते हैं। तो वहीं उत्तरी ध्रुवीय प्रदेश में भी रेनडियर, ध्रुवीय रीछ, ध्रुवीय सियार जैसे सजीव पाए जाते हैं। तो ये सब क्यों होता है बच्चों? ये सारा होता है, ये सारी जो जैव विविधता है वो हमारी पृथ्वी के झुके हुए अंश अक्ष के कारण जो सूरज को, सूरज की जो तीव्रता, जो लंबवत स्थिति, जो तिरछी अवस्था या जो ऋतुओं का निर्माण होता है, उसका कारण है ये जैव विविधता। और इस क्षेत्र में मानव ने भी यहाँ की प्राकृतिक स्थितियों के साथ में समन्वय स्थापित किया है, जिसे हम अनुकूलन कहते हैं बच्चों। ठीक है, आप देखो जहाँ पे बहुत ठंडी पड़ती है वहाँ के मनुष्य जो हैं वो फर के कपड़े पहनते हैं, उनके खाने पीने में गर्म पदार्थ होते हैं, तो वो अनुकूलन है। जहाँ पे बहुत गर्मी होती है वहाँ के लोग सूती कपड़े पहनते हैं, उनके खाने पीने में वो ठंडे पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं। तो अपनी प्राकृतिक परिस्थिति के अनुसार अपनी जीवन शैली में हम जो बदलाव करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? अनुकूलन कहते हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। और ऐसा अनुकूलन बच्चों केवल मनुष्य नहीं करता, मनुष्य के साथ साथ विविध प्रकार के प्राणी और अलग-अलग जो वनस्पतियां हैं वो भी अनुकूलन करती हैं। जैसे देखो यहाँ पे मैं आपको कुछ अभी हमने आपको बताया था उत्तरी ध्रुव में कौन-कौन से जो है वो प्रदेश में पक्षी पाए जाते हैं। जैसे उत्तरी ध्रुव में देखो ये ध्रुवीय भालू पाया जाता है। अब ध्रुवीय प्रदेश है, बहुत ठंडी पड़ती है, तो ये फर वाले इनके देखो वाइट कलर के फर होते हैं ताकि वो उनको गर्मी दे सके, उनको बहुत ज़्यादा ठंडी से बचा सकें। तो वहाँ पे ये जो है वो इस प्रकार के ध्रुवीय रीछ पाए जाते हैं। और इनकी शरीर की बनावट ऐसी है कि ये कड़क ठंडी से अपनी रक्षा कर सकें। ओके, तो ऐसे ही अलग-अलग प्राकृतिक स्थितियों के अनुसार इन्हें भी ईश्वर ने अनुकूलन के लिए विशेष प्रकार की शारीरिक क्षमता दी है। ये देखो रेनडियर, आप जानते हो रेनडियर कहाँ पाया जाता है? रेनडियर जो होता है वो भी ध्रुवीय प्रदेशों में पाया जाता है। बहुत ठंडी होती है रेनडियर की, तो वहाँ पर लोग गाड़ी बनाते हैं और वो बर्फ़ के ऊपर चलने की उसके अंदर क्षमता होती है। तो इस प्रकार ये रेनडियर, ध्रुवीय रीछ, ध्रुवीय शियार जैसे सजीव उत्तरी ध्रुव में पाए जाते हैं। पैगविन बच्चों देखो, पैगविन कहाँ पाया जाता है? दक्षिण के अंटार्कटिका प्रदेश में पैगविन पक्षी पाया जाता है। वालरस पाया जाता है, सील पाए जाते हैं और इनकी भी शरीर की बनावट बिल्कुल ऐसी होती है कि वो उस प्राकृतिक परिस्थिति के साथ में अनुकूलन कर लें। आपने पैगविन देखा होगा। आप देखो, ये देखो आपको पिक्चर में दिखाई पड़ रहा है, इतनी ठंडी कड़क में भी ये पैगविन पक्षी बड़ी ही सहजता के साथ में रह लेता है।
ठीक है, उसके अलावा इन्हीं जो दक्षिणी गोलार्ध है वहाँ पर वालरस भी पाया जाता है, सील भी पाया जाता है और इन सबके शरीर की बनावट ऐसी होती है कि ये उस कड़ाके की ठंड में अनुकूलन के साथ में जी लेते हैं। ये देखो आपको दिखाई पड़ रहा है बच्चों, ये चित्र दिख रहा है, मैं आपको बता रही हूँ इन प्रदेशों में जो अलग अलग प्रकार के प्राणी जीवन पाया जाता है, आपने इनको देखा नहीं होगा, इसलिए ये चित्र आपको दिखाया जा रहा है यहाँ पर। ये देखो, ये दक्षिण के अंटार्कटिका में पाया जाने वाला है। ठीक है, सील कहते हैं इसे बच्चों। शरीर की बनावट देखो एकदम ही अलग ढंग का होता है, आपने डिस्कवरी चैनल वगैरह पे देखा होगा। तो अनुकूलन आपको समझ में आ गया रहेगा, अनुकूलन किसे कहते हैं। ठीक है, एक बार मैं फिर से रीड करती हूँ आपकी किताब में जो लिखा हुआ है कि अतिशीत जलवायु में भोजन की आपूर्ति कम होने पर भोजन की खोज में और कड़ाके की ठंडी से अपना संरक्षण करने हेतु असंख्य पशु पक्षी अपना स्थान बदलते हैं। फिर भी जलवायु में पाए जाने वाले अंतर के साथ निश्चित सीमा तक वो अपना अनुकूलन करते हैं। फलस्वरूप सजीव निश्चित देश में ही अपने जीवन का अनुकूलन करते दिखाई देते हैं। जैसे ध्रुवीय क्षेत्रों में ऋतु के अनुसार बर्फबारी होती है तो बर्फाच्छादन की सीमा उत्तर तथा दक्षिण की ओर खिसकती है और उस आनुषंगिक रूप से पक्षी प्राणी स्थानांतरण करते हैं। जैसे जिस समय बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ रही है, पूरा एकदम उत्तरी ध्रुव समझ जाओ बर्फ़ की चादर से थम गया, एकदम ढक गया है, तो उस समय पक्षी जो हैं, आप जानते हो कि दोनों गोलार्धों में विपरीत स्थितियाँ होती हैं, तो उस समय वहाँ के जो प्राणी हैं वो दक्षिण गोलार्ध की तरफ स्थानांतरण करते हैं। और ठीक उसी प्रकार अगर परिस्थितियाँ जो हैं वो दक्षिणी गोलार्ध में शीत हो गई हैं तो वो उत्तर की तरफ स्थानांतरण करते हैं। तो विशेष समय में ही पेड़ों में फल लगते हैं। परिणामतः स्थानीय ऋतुओं तथा मौसम के अनुसार ही कृषि के मौसम भी निश्चित होते हैं। तो ये सारी जो ऋतु सृष्टि है बच्चों, ये समन्वय जो है वो हमारी जो अनुकूलन है उसके ऊपर निर्भर करता है।